Dexter New Blood एक सीरियल किलर की कहानी को आगे बढ़ाती है, या फिर कहूं कि अब उसकी एंडिंग को दिखाती है ये सीरीज। देखो Dexter के ऊपर ऑलरेडी दो सीजन आ चुके हैं, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। मेरे दोस्त ने मुझे Dexter New Blood जो ये एक सीरीज है ये सजेस्ट की थी, मतलब ये फाइनल सीजन है। Dexter जो एक सीरीज बनती आ रही थी उसके जो दो सीजन थे उसका एक ये फाइनल सीजन आता है। और सीधा मेरे दोस्त ने कहा कि भैया जाकर Dexter New Blood सीरीज देख ले, बहुत बढ़िया है। अब देखो मैंने पिछले वाले दो सीजन नहीं देखे हैं तो मुझे नहीं पता कि उनकी कहानी कैसी थी, वो कितनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। ऑब्वियसली वो इंटरेस्टिंग रही होगी तभी जाके इसके तीन सीजन बन चुके हैं। फिर से कहता हूं कि मुझे नहीं पता, मैंने सिर्फ और सिर्फ इसी सीजन को देखा है, मुझे नहीं पता इसके अंदर दो सीजन है या तीन सीजन है। तो यहाँ पर ये, बट इतना पता है कि ये वाला जो सीजन मैंने देखा है ये फाइनल है, क्योंकि जिस तरीके की इसकी एंडिंग दिखाई गई है उससे पता चलता है इसके बाद नेक्स्ट सीजन तो नहीं आने वाला है। खैर कहानी की बात कर लेते हैं। Dexter Morgan जो काफी टाइम से एक जगह पे छुपा हुआ है अपना नाम बदल के, और जैसे कि इसमें दिखाया जाता है कि जो इसने पिछले सीजन में और अब सीजन, ये जो ये नया मैंने सीजन देखा है Dexter New Blood, जो इसका पिछला सीजन था और New Blood के बीच में जो टाइम गैप इन्होंने दिखाया है वो 10 साल का दिखाया है कि Dexter Morgan को अब 10 साल हो गए हैं, वो एक नए नाम से एक नई जगह पे रहना स्टार्ट करता है और उसने कोई भी अब कत्ल नहीं किया है, उसे वो एक सीरियल किलर होता है और क्योंकि उसे कत्ल करने की आदत होती है, ऐसी उसकी मानसिकता है। लेकिन अब जो नई जगह पे उसने कोई नया कत्ल नहीं किया है, लेकिन अब ट्विस्ट आने स्टार्ट होते हैं। Dexter का एक बेटा हैरिसन जो है इससे आके मिलता है और चीजें जो है वो और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होनी स्टार्ट होती हैं। अब Dexter Morgan जो है वो नई नई परिस्थितियों के अंदर या फिर नई नई जो प्रॉब्लम है उनके अंदर वो घिरता चला जाता है और अब वो अपने आप को यहां से कैसे बचाता है, ये सारी चीजें जो है वो इस सीजन के अंदर हमें देखने को मिलने वाली है। Dexter की प्रॉब्लम और ज्यादा तब बढ़ जाती है तब उसे पता चलता है कि भैया उसका बेटा जो है हैरिसन वो भी एक सीरियल किलर की जो मानसिकता है उससे वो ग्रसित है। मतलब ये उससे प्रॉब्लम बढ़ जाती है या फिर उसे खुशी होती है, ये वाली चीज काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। देखो जैसे मैंने कहा कि इसके पिछले वाले दो सीजन मुझे नहीं पता उनकी कहानी कैसी थी, लेकिन आईएमडीबी के ऊपर मैंने देखा उनकी रेटिंग काफी ज्यादा अच्छी लोगों ने दे रखी है, तो जिससे पता चलता है कि लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आए थे। और इस सीजन की भी जो, जो मैंने जो देखा है Dexter New Blood करके, उसकी भी रेटिंग काफी ज्यादा अच्छी है, यानी लोगों को ये वाला सीजन भी काफी ज्यादा पसंद आया। लेकिन यार देखो मुझे ये सीजन इतना ज्यादा पसंद नहीं आया। शायद उनको ये सीजन इसलिए पसंद आया क्योंकि वो पीछे वाले जो दो सीजन थे Dexter के उनसे काफी ज्यादा कनेक्टेड थे, वो देखना चाहते थे कि एंडिंग कैसे होगी Dexter Morgan की। तो यहां पर उस पर्सपेक्टिव से बात करूं तो शायद उनको ये सीजन पसंद आ गया होगा। मैंने नहीं देखे थे तो मुझे ये वाला सीजन बहुत ज्यादा फीका लगा और इसकी स्टोरी जो है मुझे बहुत एवरेज लगी। जैसे जैसे इसके अंदर जो चीजें हमें देखने को मिलती हैं बहुत ज्यादा वो नॉर्मल थी। Dexter Morgan का एक तरीके से इसमें पता चलता है वो काफी होशियार था, वो अपनी अपनी चीजों को कैसे या फिर अपने अपने काम को कैसे बहुत बढ़िया तरीके से अंजाम दिया करता था। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं देखने को मिलता, कोई ट्विस्ट नहीं है, कोई सस्पेंस नहीं है, कोई इसकी चालाकी नहीं है। जो भी इसके सामने सिचुएशन आती है ये उसके अंदर घिर ही जाता है। उसे बचने के लिए लास्ट टाइम में थोड़े बहुत मैं कह सकता हूं कि ये भैया जो कहानी को आगे बढ़ाने के लिए राइटर्स ने ठीक है इसको आगे बढ़ाई देते हैं, इसको बचाई देते हैं, वो बचाने की हमें ऐसा लगता है कि यार इसको जानबूझ के बचाया जा रहा है, वहां पर कोई चालाकी या फिर कोई अलग पैंतरा इसने अपनाया हो अपने आप को बचाने का, वो हमें नहीं दिखता है। तो एक सीरियल किलर का ऐसा होना चाहिए था कि एक उसका खौफ होना चाहिए था, वो इसके अंदर नहीं देखने को मिलता, बहुत फीकी सी मुझे ऐसी लगी। साथ ही साथ जो एक इसमें एक और सीरियल किलर है वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया as compare to Dexter Morgan, जिसकी इतनी तारीफ की जा रही थी, जिसके इतने ज्यादा रिकॉर्ड थे, इतना टाइम से वो भागा हुआ था, इतनी पुलिस उसको ढूंढ रही थी या ढूंढ नहीं रही थी, जो भी है। मैं देखो अपने शब्दों का बहुत मुझे सोच समझ के यूज करना पड़ रहा है कि एक्चुअल में इसमें क्या देखने को मिलने वाला है। खैर जैसे मैंने कहा कि यार इसमें एक और सीरियल सीरियल किलर है, वो ज्यादा पसंद आएगा as compare to Dexter Morgan के। तो देखो Dexter Morgan का जो करेक्टर मुझे लगता है कि यहाँ पर वीक दिखाया गया है, साथ साथ हैरिसन का जो करेक्टर है वो मुझे ठीक ठाक लगा, परफॉर्मेंस सबकी ठीक ठाक थी, एवरेज स्टोरी थी, एवरेज से भी नीचे मैं इसकी स्टोरी कहूंगा। एंडिंग जो थी इस सीरीज की, सच में कहूं यार थोड़ा बहुत ये सीजन फिर भी पसंद आ ही जाता, लेकिन एंडिंग जो है पूरी कबाड़ा कर देती है इस सीजन का, इतनी घटिया कह सकता हूं या फिर या ऐसे कहेंगे कि जिसका कोई सेंस नहीं बनता है वो वाली एंडिंग हमें दिखाई जा रही है। तो यार ये बहुत ज्यादा बुरा लगा, जिस तरीके का Dexter Morgan था उसका इस तरीके से लास्ट में एंडिंग दिखाना यार वो हजम मुझे बिल्कुल नहीं हुई। इस करके तो भैया एंडिंग से मैं बहुत ज्यादा निराश हूं, या फिर कहूं इस पूरी सीरीज को मैं अपनी तरफ से ही देना चाहूंगा 4.5 आउट ऑफ 10। हिंदी डब में भी अवेलेबल है। वॉयलेटेड वॉयलेशन मतलब वॉयलेशन क्या, वॉयलेंस ज़्यादा है इस सीरीज के अंदर, कुछ एक जगह है और एक दो जगह न्यूड सीन भी इसके अंदर हमें देखने को मिलने वाले हैं। अगर आप लोगों ने ये सीरीज देखी है तो प्लीज़ कमेंट कर देना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो जैसे कहा कि one four point five out of ten में इसको रेटिंग दी है, आप चाहें तो देख सकते हैं आप अपने रिस्क पर। अगर आप लोगों ने पिछली वाले सीजन देखे हैं और आपको ये वाला सीजन देखने की चुल मची है तो बेशक आपने ये सीजन अब तक तो देख ही लिया होगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।